वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Jansatta dot com, bell icon दबाकर पाएं latest नोटिफिकेशंस।
कांग्रेस पार्टी सबकी पार्टी है, हम सबको लेकर चलते हैं, सबकी बात सुनकर चलते हैं और हमें एक्सपीरियंस है, हम पंजाब को चलाना जानते हैं, हम एक्सपेरिमेंटेशन नहीं करते, क्योंकि हम जानते हैं कि पंजाब में इस पे एक्सपेरिमेंट नहीं चलता। भाइयों और बहनों, मैंने जो कहा इसको आप भूलिए मत। ड्रग्स के बारे में कहा था, मजाक उड़ाया। कोरोना के बारे में कहा, मजाक उड़ाया। याद रखना, आज मैं कह रहा हूं कि पंजाब के लिए, पंजाब के युवाओं के लिए सबसे जरूरी चीज पंजाब में शांति और भाईचारा। इससे जरूरी चीज पंजाब में नहीं है। जिस दिन ये गायब हो गई, जिस दिन ये खत्म हो गई, पंजाब को बहुत बहुत जोर से चोट लगेगी। एक्सपेरिमेंट नहीं करिए। जो सरकार चलाना जानते हैं, जिनके पास एक्सपीरियंस है, जो सबको लेकर चलते हैं, उनको आप अपना वोट दीजिए, कांग्रेस पार्टी को जिताइए यहां पे और पंजाब में शांति रखिए। मैं गहरी बात बोल रहा हूं, मैं सोच समझ के बोलता हूं, मैं हवा में नहीं बोलता, झूठे वायदे नहीं करता। जो मैं बोलता हूं मैं सोच समझ के बोलता हूं। मैंने पार्लियामेंट में बोला, देश दो भागों में बट रहा है, नफरत फैल रही है, बाहर बॉर्डर पे चाइना बैठा है, सरकार सो रही है। झूठे वायदे मैं नहीं करता। मैं आपसे पूरी जिंदगी में यहां आकर 15 लाख देने वाला भाई वायदा नहीं करूंगा, कर ही नहीं सकता मैं। मैं यहां कभी नहीं आऊंगा, कभी नहीं कहूंगा कि भैया एक साल में मैं आपको 2 करोड़ रोजगार दूंगा, नहीं कह सकता, झूठ है। मुझे सिखाया गया है सच्चाई जीतती है, समय लगता है मगर सच्चाई जीतती है। तो आप मेरी बात भूलो मत, पंजाब के सामने खतरा है, पंजाब को एक साथ चलना है। जैसे पांच नदियां हैं, सबको एक साथ मिलकर आगे चलना है, भाईचारे के साथ, प्यार के साथ, तब ये प्रदेश आगे बढ़ेगा और ये प्रदेश पूरे हिंदुस्तान को रास्ता दिखा सकता है। झूठे वायदों से ये प्रदेश नहीं चलने वाला है।